हेलो फ्रेंड्स, आपके अपने YouTube channel shitesh commerce tutorial में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, ये आपके इंट्रोडक्शन टू दीनदयाल का Part-3 है, जिसमें आपको 50 MCQs क्वेश्चन बताऊंगा और एक और पार्ट बनेगा इसके एक से डेढ़ घंटे बाद जरूर अपलोड होगा इस वीडियो के, ठीक है। और फ्रेंड्स, आपको बता दें कि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पे सेलेक्ट कर लीजिएगा ताकि इसी तरह का वीडियो और भी अपलोड होगा तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। फ्रेंड्स, आपका क्वेश्चन नंबर 101 है, एमए की पढ़ाई के लिए पंडित दीनदयाल जी ने कहाँ दाखिला किया था? तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है ए, सेंट जॉन्स कॉलेज। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 102 है आपका, किसकी तबीयत बिगड़ने से पंडित जी ने एमए की पढ़ाई छोड़ दी? तो ए है माता, बी है पिता, सी है भाई, डी है बहन। तो बहन की, यानी आपका डी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 103 है, दीनदयाल उपाध्याय ने को स्पेशल दीनदयाल उपाध्याय को स्पेशल पुरस्कार और छात्रवृत्ति पुरस्कार किसने दिया? तो यहां पर जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वो है बिरला जी, ए वाला ऑप्शन सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 104 है, किस सन में पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी ने संघ शिक्षा वर्ग का द्वितीय वर्ष पूरा किया? तो बी वाला ऑप्शन सही होगा फ्रेंड्स, 1942 में। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 105 है, सरकारी नौकरी मिलने के बाद उन्होंने किस क्षेत्र को चुना? तो ए वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, राष्ट्र सेवा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 106 है, पंडित जी ने आरएसएस के माध्यम से अपने जीवन का लक्ष्य बनाया। तो ए वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, देश सेवा। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 107 है, दीनदयाल उपाध्याय जी ने किस वर्ष लखनऊ में राजनीतिक सम्मेलन का आयोजन किया? तो 21 सितंबर 1951 में, यानी बी वाला ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 108 है, संघ की स्थापना के दौरान पंडित जी का जीवन दो भागों में समर्पित हुआ। तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वह है सी, ए और बी दोनों, यानी राष्ट्र सेवक एवं जनसंघ, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 109 है, 1952 से 1967 तक जनसंघ में दीनदयाल ने किसकी भूमिका निभाई? तो ए वाला, सी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, नीति निर्धारक और पथ प्रदर्शक का। अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका 110 है, जौनपुर से उपचुनाव में पहला और अंतिम चुनाव दीनदयाल किस वर्ष में लड़ा था? तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वह है ए, सन 1963।
फ्रेंड्स आपका क्वेश्चन नंबर 111 है, भारतीय जनता पार्टी का सर्वप्रथम स्थापना किसने किया? तो ए है अटल बिहारी वाजपेयी, बी है लाल कृष्ण आडवाणी, सी है पंडित दीनदयाल उपाध्याय और डी है सुषमा स्वराज। तो फ्रेंड्स आपका जो सही आंसर होगा वो होगा सी पंडित दीनदयाल उपाध्याय, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का पुराना नाम है भारतीय जनसंघ और भारतीय जनसंघ की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी, प्रोफेसर बलराज और पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी द्वारा किया गया था। और उस समय महामंत्री बने थे डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी और सन उन्नीस सौ बावन में पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी को क्या बनाया गया था, जनसंघ का महामंत्री। और फ्रेंड्स आपको बता दें कि वो सन उन्नीस सौ सड़सठ तक रहे। सन उन्नीस सौ सतहत्तर की में आपातकालीन की समाप्ति के बाद जो है, ठीक है, उस पार्टी का नाम जो है जनसंघ का, भारतीय जनसंघ का भारतीय जनता पार्टी रखा गया। और उस समय जो स्थापना की बात करें भारतीय जनता पार्टी का स्थापना की, तो अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी जी को जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया सर्वप्रथम स्थापना किसने किया, तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय माना जाएगा, ठीक है, सी वाला ऑप्शन सही होगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 112 है, मुगल सराय रेलवे मुगल सराय रेलवे स्टेशन को नाम दिया गया है। तो ए वाला ऑप्शन सही फ्रेंड्स, पंडित दीनदयाल नगर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 113 है, पूंजीवाद और साम्यवाद के बीच पंडित दीनदयाल ने किस वाद का समर्थन किया था? तो एकात्म मानववाद, ए वाला ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 114, एकात्म मानववाद का दर्शन क्या है? तो आपका जो ऑप्शन है फ्रेंड्स वह है डी उपरोक्त सभी, यानी ए व्यक्ति से समाज, बी परिवार से समाज और सी है आपका समाज से राष्ट्र। डी वाला ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 115 है, एकात्म मानववाद के संबंध में पूना सम्मेलन में किस वर्ष भाग लिया? तो सन उन्नीस सौ चौसठ में, आपका ये वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 116, दीनदयाल जी ने एकात्म मानववाद में किसको अपनाया था? तो आपका जो सही ऑप्शन फ्रेंड्स वह है ए मानवता। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 117 है, मानवता को दयाल जी इकाई माना, मानवता को दयाल जी ने इकाई माना, तो आपका जो सही ऑप्शन फ्रेंड्स वह है ए आर्थिक इकाई। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 118 है, धर्म अर्थ काम और मोक्ष किससे प्राप्त होता है? तो एकात्मवाद, यानी सी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 119 है, दीनदयाल उपाध्याय जी किसी विचारधारा के पक्षधर थे? तो विकेंद्रीकृत विचारधारा, यानी बी वाला ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 120 है, सरकार उन्हीं क्षेत्रों में काम कर रहे जिन क्षेत्रों में जोखिम नहीं ले सकते। तो डी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, ए और बी यानी समाज, निजी क्षेत्र। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 121 है, कुशल राजनीतिज्ञ के साथ साथ दीनदयाल थे। तो सी वाला ऑप्शन सही है, पत्रकार एवं संचारक। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका 122 है, दीनदयाल उपाध्याय के आयाम क्या थे? तो आपका जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वह है बी, व्यक्तित्व बहुआयामी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 123 है, दीनदयाल उपाध्याय की रुचि का विषय क्या थे? तो उपरोक्त सभी, संपादन, प्रकाशन, स्तंभ लेखन, पुस्तक लेखन, ठीक है, उपरोक्त सभी, इन सब में उनकी रुचि थी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 124 है, दीनदयाल उपाध्याय की पत्रकारिता के लिए प्रासंगिक है। तो सी वाला ऑप्शन सही है, ए और बी दोनों, यानी भाषा का संयम और बी संतुलन, दोनों सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 125 है, किस नेता ने शुरुआती दौर में पंडित जी के सहयोगी थे? ठीक है, तो ए वाला ऑप्शन सही है, अटल बिहारी वाजपेयी। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका 126 है, दीनदयाल उपाध्याय किसकी आलोचना के लिए माने जाते थे? तो ए वाला ऑप्शन सही है, जवाहरलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 127 है, दीनदयाल जी परंपरागत अर्थों में राजनेता नहीं बल्कि, सी वाला ऑप्शन सही है आपका, ए और बी दोनों, यानी राष्ट्र स्वयंसेवक और संघ के जीवन वृत्ति प्रचारक। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 128 है, मैं राजनीति के लिए राजनीति में नहीं हूं वरन मैं राजनीति में संस्कृति का राजदूत हूं, किसके अनुसार है? तो डी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, पंडित दीनदयाल उपाध्याय। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 129 है, विद्वान महेश चंद्र शर्मा अपनी पुस्तक में आधुनिक भारत के निर्माता किसे कहा है? तो ए वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी को। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 130 है, यदि मुझे इनके जैसे दो दीनदयाल मिल जाए तो मैं देश के सारे राजकीय मानचित्र को ही परिवर्तित कर दूंगा, किसके शब्द हैं? तो डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी, सी वाला ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 131, दीनदयाल के नेतृत्व में जनसंघ में भूमिका अदा की थी, अदा थी। तो आपका बी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, सकारात्मक विपक्ष। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 132, देश के हित के लिए सरकार के विरुद्ध जन आंदोलन किया, तो अहिंसात्मक तरीके से, यानी बी वाला ऑप्शन आपका सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 133, दीनदयाल जी अमेरिका की भारतीय मैत्री समिति में किस वर्ष भाग लिया? तो सन उन्नीस सौ तिरसठ में, ए वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 134, अमेरिका दीनदयाल उपाध्याय की विद्वता से प्रभावित होकर उन्हें किससे सम्मानित किया गया? तो सी वाला ऑप्शन सही है, टेक्सास की नागरिकता। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका 135 है, बच्चे को शिक्षा देना समाज के अपने ही हित में है। जन्म से मानव पशुवत पैदा होता है, शिक्षा और संस्कार से ही वह समाज का अभिन्न घटक बनता है। किसकी उक्ति है? तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी की। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 136 है, दीनदयाल का जन्म किस ब्राह्मण परिवार में हुआ था? तो निम्न मध्यवर्गीय ब्राह्मण परिवार में, बी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 137 है, दीनदयाल जी के परदादा हरिराम उपाध्याय का व्यवसाय क्या था? तो बी वाला ऑप्शन सही है, ज्योतिषी। तो फ्रेंड्स ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि पंडित दीनदयाल जी के परदादा का क्या नाम था? तो हरिराम उपाध्याय, ठीक है। और ये उनका जो व्यवसाय था क्या था? ज्योतिषी का था, ज्योतिष थे वो। क्वेश्चन नंबर आपका 138 है, दीनदयाल उपाध्याय की माता थी। तो सी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, ए और बी दोनों, धर्मपरायण, उच्च आदर्श, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एक सौ उनतालीस है, दीनदयाल जी के पिता जलेसर में नौकरी कौन सी करते थे? तो वो सहायक स्टेशन मास्टर थे, बी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 140 है, दीनदयाल की माता का स्वर्गवास किस वर्ष हुआ? तो 8 अगस्त 1924 को, ए वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 141 है, पिता की मृत्यु के समय दीनदयाल की उम्र थी 3 वर्ष, सी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 142 है, किस उम्र की अवस्था में दीनदयाल अनाथ हो गए थे? तो 7 वर्ष की, ठीक है, 7 वर्ष की अवस्था में, आपका ए वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 143 है, किस वर्ष दीनदयाल उपाध्याय को प्राथमिक विद्यालय में उनके मामा ने भर्ती किया? तो बी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, 1925 में।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 144 है, अजमेर बोर्ड में सर्वप्रथम स्थान आने पर महाराजा कल्याण सिंह ने उन्हें उपहार स्वरूप क्या दिया? तो स्वर्ण पदक, 250 रुपए स्कॉलरशिप, 250 रुपए और 10 रुपए प्रति माह स्कॉलरशिप। ठीक है, डी वाला ऑप्शन सही है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 145 है, महाराजा कल्याण सिंह के उपहार देने के लिए पूछने पर उपाध्याय जी ने क्या कहा? बी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, आपका आशीर्वाद। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 146 है, बिरला जी ने किसके लिए कहा बेटा तुम्हारे लिए मैं मेरे यहाँ सदैव स्थान खाली रहेगा, तुम जब चाहो आ जाना? तो जो सही ऑप्शन है फ्रेंड्स वह है सी, दीनदयाल उपाध्याय। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 147 है, श्री सुंदर सिंह भंडारी जी के बाद उपाध्याय जी किस वरिष्ठ नेता के रूप में प्रसिद्ध हुए? तो ए सी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, ए और बी दोनों, अखिल भारतीय जनसंघ और भारतीय जनता पार्टी। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 148 है, किसके सहयोग से दीनदयाल जी की अनेक सामाजिक और राष्ट्रीय मुद्दों पर गंभीर चर्चाएं हुई थी? तो डी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, ए और सी दोनों, बाबा राव आप्टे और दादा राव परमार्थ। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 149, कानपुर में दीनदयाल जी किसके भाषण में प्रभावित हुए? तो सी वाला ऑप्शन सही है फ्रेंड्स, वीर विनायक दामोदर सावरकर। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 150 है, मातृभूमि की सेवा के लिए जब दीन जीवन अर्पण करने का निश्चय हुआ है तो नौकरी के लिए प्रमाण पत्रों पर प्रलोभन कैसा, जला दो उन्हें किसके शब्द हैं? फिर क्वेश्चन रिपीट करते हैं, मातृभूमि की सेवा के लिए जब जीवन अर्पण करने का निश्चय हुआ है तो नौकरी के लिए प्रमाण पत्रों का प्रलोभन कैसा, जला दो उन्हें किसके शब्द हैं? तो पंडित दीनदयाल उपाध्याय जी के। डी वाला ऑप्शन सही है। तो फ्रेंड्स आपका क्वेश्चन यहीं पर समाप्त होता है, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में 50 और क्वेश्चन के साथ। Thank you friends.